हेलो बच्चो मैं अलपना अपनी नई कहानी ले करके आपके सामने फिर से उपस्तित हूँ और आज की कहानी का हमारा शीर्षक है गुलाब का दोस्त तो आईए सुनिये कहानी गुलाब का दोस्त लड़का था एक जिसका नाम था सुहेल तो सुहेल आज अपने स्कूल ना जा करके अपने पापा के स्कूल जाने की जित करने लगा क्योंकि सुहेल बहुत शरार्ती था तो इसलिए उसके पापा अपने स्कूल ने ले जाते थे उन्होंने माना कर दिया लेकिन जब उसकी मम्मी ने कहा कि यह रही से ले जाओ तो हो मान गए और सुहेल को अपने स्कूल ले गए सुहेल बस में बैठा और हरे बड़े खेतों को देख रहा था सरक खिनारे खड़ेवे जो पेड़ है वो बहुत सुंदर लग रहे थे उससे और सुहेल के पापा का जो स्कूल है वो गाहों के बसड़े से करीब डेड़ किलोमीटर दूर था वहां कोई तांगा और रिक्षा भी नहीं जाता था लेकिन सुहेल स्कूल देखने के चाओं में आगे आगे भागा जा रहा था कि उससे बड़ी खुशी थी कि पापा उससे स्कूल लाए है और उसके पापा कहते कि स्वेल दीरे चल नहीं तो गिर जायेगा सुहेल के पापा उससे दीरे चलने के लिए कहते हैं लेकिन वो कहता है कि मैं गिरूँगा नहीं पापा क्योंकि उससे तो सब नजारे बहुत सुन्दर लग रहे जैं सामने जील आई और उसने कहा कि ओरे कितनी सुन्दर मचलिया है सुहेल ने तालाब के बीच तैरती मचल को तो उसके पापा ने जवाब दे नहीं पानी तो इनका घर है पापा ने सुहेल की बात पर मुस्कुराए और यूं बात करते करते पता ही नहीं चला कि स्कूल कब आ गया तो सुहेल वह बड़े स्कूल को देखके बहुत हैरान रहे गया स्कूल में जूले वगरा तो नही पेडों के पास ही आ गैंगा हवा के रुमकने से हवा के चलने से पेडों के पत्ते यूँ चनक्ते जैसे बाजे बज रहे हूं कोई पत्तक पेड से तूट नीचे गिरता तो सुहेल उसे पकड़ता यूँ सुहेल पेड़ के पत्तों के साथ खेल लगा और पेड़ भी कुशी से इदर उदर जूम रहते सुहेल ने जेब से मुझफली निकाली फिर और एक तरफ बैठके खाने लगा क्योंकि उसे लगा कि अब वो कुछ ठग गया है उसे जब सुहेल मुफली खा रहा था तो तभी एक गिलारी पेड़ से नीचे उतरी और बोली मुझे भी दो उसने काले तू भी खाले सुहेल ने गिलारी के आगे दो-चार गिर्यां फेक दी गिलारी अपने छोटे और नुकिले दातों से गिरियों को खाने लगी सुहेल एक गिरी अपने मुह में डालता और देती इन गिरियां गिलैरी के आगे फेंग देता देखते देखते गुटारे भी उतर आई वो भी खाने लगी गिलैरी गुटारों के पीछे पड़ जाती वो उन्हें खाने नहीं दे रही थी तो स्वेल लेकिन वे फिर उड़ती और फि पक्षियों से खेलने लगा पक्षि भी खेल से डढ़ते नहीं थे अचानक सारे के सारे पक्षी उड़ गए तो गिलैरी भी जड़ से पेड़ पर चड़ जड़ गी सुहल ने देख़ा कि वताने क्या बात है सारे पक्षी चले गए उसने देखा कि एक बिल्ली दिवार से जा रही थी और पक्षियों के जब पक्षी चलेगे तो सुहेल बड़ा उदास हो गया तो तभी उसे एक आवाज आई कि उदास मत हो नन्य दोस्त अब उसने देखा इदर उदर कौन है कौन बोला तो उसे डर भी लगा तो कि उसे कोई दिखाई तो दिया नहीं बोलता हुआ वो फिर वोला कि तू डर मत मैं तेरे सामने हूँ एक मूर जाय हुआ से गुलाब ने कम जोर सी आवाज में कहा तो सुहेल ने उसके पास जाकर के कहा क्या तू बिमार है तो गुलाब का फूल वोला नहीं नहीं मुझे बहुत प्यास लगी है और गुलाब की गरदन ऐसा कह जाकर एक तरफ को लुड़क गई तो सुहेल ने का और बता क्या चाहिए सुहेल भागा और छोटी सी गिलासी में नल से पानी भरके लाया शाबाश जैसे गुलाब ने चैन की सांस ली हो और उसने जो है जो पानी लाया था वो पानी गुलाब को दे दिया डाल दिया और सी आवाज में का तो सुहेल बोला कि क्या तेरे साथ यो नो तुछे पानी नहीं पिलाया तो गुलाब बोला जब मैं खिला हुआ था तो सब की मन को अच्छा लगता था अब मैं थोड़ा मुर्जा गया तो मुझे कोई पानी देख रहा बात करते करते गुलाब का मन भर आया तो सुहेल फिर गिलासी में पानी लेका आया और चुचिंता मतकर में तेरे लिए और पानी ले आता हूं ऐसा कहके वो फिर पानी भर के लिए आया उसके पापा ने उसे आवाज लगाई कि सुहेल रोटी खा ले तो सु कि जो आप अभी घर में पोदों में डालते हो सुहेल ने रे का नाम पता मालूम नहीं था कि अच्छा हाथ तु पोदों में खाद डालने चला है पापा ने सुहेल के हाथ में सुखेवे गोबर से सनेवे हाथ देख कर का और उसके पापा कहने लगे ये तो तुने बहुत अच्छा काम कर रहा है सुहेल को गुलाब की जड़ों में रे डाल रहा था सुहेल गुलाब की जड़ों में खाग फिर गिलैरी बोली तु तो ये बहुत अच्छा काम कर रहा है हाँ ये तो भलाई का काम है साथ वाले फूलों पर मंट्रा रही तृतिलियों ने भी गुलैरी की बात पहामी भरी गुटारे भी सुएल के साथ खेलने आ गई सुहेल सभी से खेलने में इन सबसे के साथ खेलने में व्यस्त हो गया और उसे खेल खेल में कोई भूप प्यास भी ने लगी न जाने कब 3-4 गंटे बीद गए उसे तो पता ही नहीं चला कि 3-4 गंटे बीद गए फिर उसने देखा कि अरे वहां गुलाब तो खिल गया तितली गुलाब पर मंडरात पिने लगी तालिया बजाने लगी एक काला भवरा भी फूल पर आकर बैठ गया यहां आँ मेरे पास तु मेरा सच्चा दोस्त है गुलाब ने खुशी भरे आंसों से सुहेल से कहा कि हाँ हाँ तू भी तू मेरा दोस्त है सुहेल ने भी अपने हाथ से नन्ने से गुलाब को सहल आते वे का कि तू मेरा प्यार आसन नन्ना से दोस्त है और पेर पोधों ने सबने मिली जुली आवाज में कहा कि जीता रहे सुहेल तुने हमारे साती की पोधे की जान बचाईए ऐसे ही करते करते छुटी की घंटी बच गई और उसके पिताजी आ गए और उसे ले जाने लगे और सुहेल मुल मुल करके गुलाब की और देख रहाजा जैसे कह रहा हो कि मैं फेराओंगा धन्यवाज